हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो चलिए आज पढ़ते हैं एक बेहद बढ़िया पाठ जिसका नाम है अनजाने पर विश्वास। पाठ शुरू करने से पहले पाठ के विषय में संक्षिप्त जानकारी ले लेते हैं। बच्चों, इस पाठ के माध्यम से हमें यह सीख मिलती है कि हमें किसी भी अनजान व्यक्ति पर पूरी तरह विश्वास नहीं करना चाहिए, अन्यथा हम स्वयं परेशानी में पड़ सकते हैं। आइए पाठ में आने वाले कठिन शब्द जानें। तो इस पाठ में आने वाले कठिन शब्द हैं वस्त्रों, मदस्पृणी, अग्निमुख, शास्त्र, सामर्थ्य, सज्जन, जल्दबाजी और लालची। अब इन शब्दों को हम इस पाठ में पढ़ेंगे कि करके और उनके अर्थों को भी जानेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए अपने पाठ को शुरू करते हैं। एक राजा था, उसका सोने का कमरा, बिस्तर आदि बड़े सुंदर और कोमल थे। कोमल यानी कि मुलायम। उसके बिस्तर के वस्त्रों में एक जूं रहती थी। वस्त्रों यानी कि कपड़ों में, अर्थात बिस्तर के जो कपड़े थे उसमें एक जूं रहती थी। उस जूं का नाम था मदस्पृणी। जब राजा सोने के लिए आता, जूं उठकर उसका खून पीती और सुख से रहती। सुख यानी कि बड़े आराम से रहती थी। अर्थात वो जूं राजा का खून पीकर बड़े आराम से रह रही थी वहां पर। कई दिनों बाद इधर उधर से घूमता हुआ एक खटमल भी वहां आ गया। खटमल का नाम था अग्निमुख। उसे देखकर जू ने पूछा, तुम कौन हो और यहाँ कैसे आ गए? मैं अग्निमुख खटमल हूँ, जैसे तुम आई मैं भी आ गया, खटमल ने कहा। यह ठीक नहीं, इससे पहले कि कोई और तुम्हें देखे, अच्छा यही है कि तुम यहाँ से चले जाओ, जू ने बुरा मानते हुए कहा। यह क्या कहती हो? खटमल ने पूछा। शास्त्र पढ़े नहीं तो उनकी कुछ बातें सुनी तो जरूर होगी। शास्त्र यानी कि हमारे बड़े बड़े ग्रंथ। शास्त्रों में कहा गया है कि घर आए शत्रु का भी मान सम्मान करना चाहिए, अपनी सामर्थ्य के अनुसार उसकी सेवा भी करनी चाहिए। सामर्थ्य यानी कि अपनी शक्ति के उपयुक्त, यानी कि आपके अंदर जितनी शक्ति है उसके अनुसार अपने शत्रु का भी सम्मान करना चाहिए। ऐसा करने से ही जीव सज्जन तथा सदाचारी कहलाता है, ये खटमल ने कहा। फिर मैं तो तुम्हारी ही जाति का जीव हूँ। मैं कड़वा रक्त पीने से तंग आकर राजा के मीठे मीठे रक्त का स्वाद चखने यहाँ आया हूँ, यानी कि रक्त अर्थात खून।
तो खटमल ने कहा, मैं तो कड़वा खून पी पी के तंग आ गया। अब मैं राजा का मीठा मीठा खून पीने यहाँ आया हूँ। फिर भी मुझे चले जाने को कहती हो? खटमल ने बोला। खटमल की बातों का जो पर गहरा प्रभाव पड़ा। प्रभाव यानी कि उस पर बहुत बड़ा असर पड़ा। उस पर विश्वास करते हुए कहने लगी, ठीक है भाई, पर जब मैं राजा का खून चूस लूँ, उसके बाद ही तुम उसका स्वाद लेना। जल्दीबाजी मत दिखाना। ठीक है, मैं तुम्हारे कहने के अनुसार ही चलूँगा। खटमल अपनी बात पूरी भी ना कर पाया था कि राजा सोने के लिए आ गया। अभी वह बिस्तर पर बैठा ही था कि लालची खटमल ने उसे काट लिया। सुई की तरह चुभने वाले खटमल के डंग से बेचैन होकर राजा उठकर खड़ा हो गया और चिल्लाकर बोला, अरे देखो, बिस्तर में जूं या खटमल है क्या जिसने मुझे काट खाया? राजा की आवाज़ सुनकर सेवक भागे हुए आए। सेवक यानी कि नौकर। वे बिस्तर को झाड़ने जांचने लगे कि ऐसा कौन सा जीव है जिसने राजा को काट खाया है। देखते ही देखते खटमल तो पलंग में कहीं छिप गया, किंतु जू अपने आप को छिपा न पाई। वह चादर की सिलवट में ही बैठी रह गई। सेवकों को चादर की सिलवट में छिपी जू दिखाई दे गई। सेवकों ने उसे पकड़कर मार डाला। तो देखा, जू ने बिना सोचे समझे खटमल पर विश्वास किया और अंत में क्या हुआ उसके साथ? अंत में वो ही मर गई। तो आप भी अपने जीवन में कभी भी किसी पर बिना सोचे समझे विश्वास ना करें। हमेशा एक आंख खुली रखें, किसी पर बेहद विश्वास के साथ भी विश्वास ना करें और ये ध्यान रखें कि कोई चालाकी से आपका फ़ायदा ना उठा ले। तो बच्चों, ये कहानी हमें यही सीख देती है कि हमेशा हमें सतर्क रहना चाहिए ताकि हमारा कोई फ़ायदा ना उठा सके। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।